तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं वाइंडिंग ड्रम सिस्टम के बारे में। आपने देखा होगा अंडरग्राउंड माइंस में एक बड़ी सी लिफ्ट खदान के अंदर की ओर जाती है माइंस के वर्कर को लेकर, जो कि एक लिफ्ट टाइप की संरचना होती है। तो आखिर ये होती क्या है, इनमें कौन-कौन से टाइप होते हैं और क्या डिफरेंस होते हैं इनमें, क्योंकि सभी तो एक जैसी ही दिखती है, और किसमें क्या खूबियाँ होती है और क्या फॉल्ट होते हैं, इस मशीन को आप कहाँ यूज़ कर सकते हैं, कितनी डेप्थ में, इन सभी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में आपको जानकारी मिलने वाली है। So without wasting any time let's video start. तो सबसे पहले जान लेते हैं वाइंडिंग सिस्टम है क्या। तो एक लिफ्ट टाइप की संरचना होती है जिसका उपयोग अंडरग्राउंड माइंस में वर्कर्स को माइंस के अंदर बाहर ले जाने के लिए या इंस्ट्रूमेंट को अंदर या बाहर भेजने के लिए उपयोग किया जाता है। अंडरग्राउंड में इस लिफ्ट उपकरण को पिंजरा, डोली या स्किप भी कहते हैं और ये डोली एक शाफ्ट में ऊपर नीचे होती है जिसे वाइंडिंग शाफ्ट कहते हैं। इस पूरे अरेंजमेंट को वाइंडिंग शाफ्ट सिस्टम कहते हैं। इस सिस्टम के कुछ मेन पार्ट्स होते हैं, उनके नाम कुछ इस प्रकार हैं। सबसे ऊपर head gear, winding rope, rope skip के बीच के पार्ट्स जैसे rope cable, detaching plate, head gear pulley, winding drum steam या इलेक्ट्रिक इंजन, ऑटोमेटिक कॉन्ट्रीवेंस, पिंजरा स्किप की गाइड रोप आदि। आगे बात कर लेते हैं इसके टाइप्स की। तो ये मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, ड्रम वाइंडिंग और कोएपे या फ्रिक्शन वाइंडिंग। तो इनके टाइप्स को समझाने से पहले आइए इसे पहले थोड़ा समझ लेते हैं। तो इस लिफ्ट नुमा आकृति या खदान की भाषा में इसे कहा जाए पिंजरा, स्किप या केज को ऊपर नीचे करने के लिए इसके ऊपर एक रोप का इस्तेमाल किया जाता है जिसे वाइंडिंग रोप कहते हैं। तो इस वाइंडिंग रोप को किस तरीके से ऊपर नीचे किया जाता है, कैसे पिंजरा को मेंटेन किया जाता है, बैलेंस किया जाता है, इस पूरी प्रक्रिया से इसके टाइप्स निर्धारित किए जाते हैं। आसान भाषा में समझना है तो वाइंडिंग रोप यदि ड्रम पर लपेटा जाता है तो उसे ड्रम वाइंडिंग कहते हैं, लेकिन यदि वही वाइंडिंग रोप घर्षण की सहायता से ऊपर नीचे किया जाता है तो उसे फ्रिक्शन वाइंडिंग या कोएपे वाइंडिंग कहते हैं। तो अब कोएपे वाइंडिंग को भी समझ लेते हैं। तो कोएपे वाइंडिंग में केज को ऊपर नीचे करने के लिए घिरनी या पुली का उपयोग किया जाता है। आपने गांव में घिरनी वाले कुएं तो ज़रूर देखे होंगे, किस तरह उसकी घिरनी में खाली बाल्टी की रोप को फंसाकर उसे धीरे-धीरे नीचे पहुंचाया जाता है और फिर भरी हुई बाल्टी को कैसे नीचे की ओर दबाव लगाकर या घर्षण लगाकर ऊपर की ओर भरी बाल्टी खींच ली जाती है। वही मेथड कोएपे वाइंडिंग में भी इस्तेमाल की जाती है। इसमें केज को ऊपर नीचे करने के लिए घर्षण का उपयोग किया जाता है। अब जान लेते हैं ड्रम वाइंडर को थोड़ा डिटेल्स में। तो इसमें जो ड्रम उपयोग होता है उस ड्रम पर सिलेंड्रिकल फ्लेंज फिट होते हैं उनके दोनों साइडों पर। फ्लेंज के पास रोप लिपटा हुआ रहता है, लेकिन एक साइड के रोप के लपेटों की दिशा दूसरे साइड के रोप के लपेटों की दिशा के विपरीत होती है। ड्रम को कंट्रोल करने के लिए ब्रेक्स का उपयोग किया जाता है।
है।
ब्रेक्स के लिए ड्रम की परिधि या डाया पर 150 mm से 200 mm तक के चौड़े ब्रेक पैड का यूज किया जाता है, जिनकी सहायता से ड्रम की गति को कंट्रोल किया जाता है, उन्हें रोका जाता है। वाइंडिंग के लिए आवश्यक रस्से के अतिरिक्त थोड़ा सा रस्सा रखा जाता है, जो कि फ्लेंज के पास एक छोटा सा होल रहता है, उससे रोप को अंदर डालकर ड्रम के एक्सल पर फिट कर दिया जाता है और फिट करने के बाद उसे चाबी से लॉक कर दिया जाता है। यदि आसान भाषा में बात की जाए तो एक बड़ा सा ड्रम होता है जिसके दोनों साइडों पर रोप लिपटी हुई रहती है, दोनों की दिशाएं अलग-अलग होती है और ड्रम में एक फ्लेंज के पास छेद होता है जिसकी सहायता से ड्रम के सेंटर एक्सिस पर जाकर रोप को फिट कर दिया जाता है, उसे लॉक कर दिया जाता है।
है।
फिर एक बड़ी सी मोटर से इसको चलाया जाता है। इनमें जो ड्रम यूज होते हैं वह भी काफ़ी अलग-अलग प्रकार के होते हैं, जिनकी अपनी-अपनी खूबियां होती हैं, उन्हें ज़रूरत के अनुरूप इस्तेमाल किया जाता है। Drum winding system को डिटेल्स में समझाते हुए एक वीडियो में पहले ही चैनल पर डाल चुका हूं, तो इस वीडियो में हम ज़्यादा डिटेल में बात नहीं करेंगे। तो यदि आपको drum winding system को डिटेल में जानना है, उसके ड्रम के टाइप्स के एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस और किन-किन परिस्थितियों में उनको यूज़ किया जाता है, ऐसी सारी जानकारी चाहिए तो आप चैनल में जाके इस वीडियो को देख सकते हैं, या मैं उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से भी आप जाकर उसे देख सकते हैं। अभी बात करते हैं winding system के सेकंड टाइप की, यानी कि Friction Winding या जिसे koepe winding भी कहा जाता है। तो दोस्तों, जिस तरह drum winding में रोप के संचालन के लिए ड्रम का यूज किया जाता है, उसी तरह Friction Winding में केज के संचालन के लिए पुली का उपयोग किया जाता है। कुएं वाला उदाहरण मैं पहले ही आपको बता चुका हूं, बस वो दिमाग में रखिएगा। तो इस winding system के भी दो टाइप होते हैं, पहला tower mounted koepe system और दूसरा ground mounted koepe system. तो इसका नाम koepe winding क्यों बना, इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। इसके जो इंजीनियर थे उनका नाम koepe था, उन्हीं के नाम पर इस winding system का नाम koepe winding system या जिसे Friction Winding भी कहते हैं रखा गया। Friction Winding इसलिए क्योंकि इसमें घर्षण का उपयोग करके केज को ऊपर नीचे किया जाता है। अब देख लेते हैं काम कैसे करती है। इसमें एक घिरनी पर फ्रिक्शन लेवल फिट किया जाता है और इस लेवल के खांचे में वाइंडिंग रोप रहता है। रस्सी पर घिरनी का संपर्क 180 से 230 डिग्री तक होता है। इस रस्सी की घिरनी पर पूर्ण गोलाकार वाइंडिंग नहीं होती और जो रोप है वो घिरनी से बंधा हुआ नहीं रहता। रोप के प्रत्येक सिरे पर केज या स्किप जुड़ी हुई रहती है। दोनों के केज के नीचे टेल रोप शाफ्ट में लटकता रहता है जो इनको बैलेंस रखता है। अब उपरोक्त फ्रिक्शन लाइन डिवाइस को जब हम चलाते हैं इंजन से तो फ्रिक्शन लाइनिंग और फ्रिक्शन लेवल पर घर्षण के कारण रोप गतिशील हो जाता है।
और केज या स्किप वाइंडिंग चलने लगता है। आसान भाषा में बात की जाए तो एक बड़ी सी घिरनी होती है जिस पर रोप के दोनों सिरों पर केज लटकी हुई रहती है और रोप और पुली के बीच इलेक्ट्रिक मोटर से घर्षण उत्पन्न किया जाता है और केज का संचालन किया जाता है। अब इसके जो टाइप्स हैं टावर माउंटेड और ग्राउंड माउंटेड, इनकी स्पेशलिटी क्या है, इन्हें किन किन जगहों पे उपयोग किया जाता है और koepe winding को किन परिस्थितियों में उपयोग कर सकते हैं और कितनी डेप्थ तक, तो इससे रिलेटेड भी एक वीडियो मैं पहले ही चैनल पे डाल चुका हूं, तो आप जाकर वहां पे ये वीडियो को देख सकते हैं या इसकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाकर आप इस वीडियो को भी डिटेल में देख सकते हैं जिससे आप और अच्छे से जान पाएँ।
और
यदि इन सभी की डिटेल को एक ही वीडियो में बनाया जाता तो वीडियो काफ़ी लंबा और बोरिंग हो जाता है, इसलिए इसे मैंने अलग-अलग पार्ट में बनाया है। यदि आप इन सभी को डिटेल में जानना चाहते हैं या इन्हीं से संबंधित बहुत सारी चीज़ें आपको जानना है तो आप miningpapa की ऑफिशियल website पर जाकर इन सभी चीज़ों के बारे में पढ़ सकते हैं, इन सभी का pdf फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं।
माइनिंग
miningpapa की website की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है, वहां जाकर आप माइनिंग से जुड़ी और भी जानकारियां प्राप्त कर सकते हैं। तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही था। यदि आपको वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें और अपने माइनिंग के दोस्तों के साथ इसे ज़रूर ज़रूर शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार और सपोर्ट ज़रूर दिखाएं।
और।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।